होली एक प्राचीन हिंदू परंपरा है और हिंदू धर्म में सबसे लोकप्रिय त्योहारों में से एक है। यह राधा कृष्ण के शाश्वत और दिव्य प्रेम का उत्सव है। यह दिन बुराई पर अच्छाई की जीत का भी प्रतीक है, क्योंकि यह हिरण्यकश्यप पर नरसिंह नारायण के रूप में भगवान विष्णु की जीत का स्मरण कराता है। यह मूल रूप से भारतीय उपमहाद्वीप में उत्पन्न हुआ और मनाया जाता है, लेकिन यह भारतीय डायस्पोरा के माध्यम से एशिया के अन्य क्षेत्रों और पश्चिमी दुनिया के कुछ हिस्सों में भी फैल गया है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे होली से जुड़े कुछ रोचक तथ्यों के बारे में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। होली बसंत के आगमन, सर्दियों के अंत और प्यार के खिलने का जश्न मनाती है। कई लोगों के लिए यह दूसरों से मिलने, खेलने और हंसने, भूलने और माफ करने और टूटे हुए रिश्तों को जोड़ने का उत्सव का दिन है। होली का त्योहार एक अच्छी बसंत फसल के मौसम का आह्वान भी करता है। यह एक रात और एक दिन तक रहता है। फाल्गुन के हिंदू कैलेंडर महीने में पड़ने वाली पूर्णिमा शाम से शुरू होता है, जो ग्रेगोरियन कैलेंडर में मार्च के मध्य में आता है। पहली शाम को होलिका दहन या छोटी होली के रूप में मनाया जाता है और अगले दिन को होली या रंग वाली होली के रूप में जाना जाता है। नंबर वन, 2023 में होली कब है? होली का त्योहार जो हिंदू कैलेंडर में मार्च या अप्रैल के महीने में पड़ता है। होली का त्योहार बसंत के आगमन और नवीनीकरण की शुरुआत का जश्न मनाता है। भारत में हर साल अलग-अलग तारीख को होली का त्योहार मनाया जाता है। इस साल 2023 में होली बुधवार 8 मार्च को मनाई जाएगी और होली से एक दिन पहले मनाया जाने वाला होलिका दहन 7 मार्च को होगा। नंबर टू, होली का त्योहार अजय ऊर्जा के साथ मनाया जाने वाला भारत में होली सभी मानव निर्मित पूर्व ग्रहों और जातिगत भेदों से ऊपर है। होली के त्योहार का उत्साह सभी को, खासकर युवाओं को अपनी चपेट में ले लेता है। होली उत्सव की उत्कृष्ट भावना को दर्शाते हुए इस दिन उल्लास की प्रबल भावना अत्यधिक स्पष्ट होती है। लोग बस अपनी भावनाओं को जाने देते हैं और स्वतंत्र रूप से अपना स्नेह और दोस्ती दिखाते हैं। दिलचस्प बात यह है कि होली के त्योहार की न केवल भारत में बल्कि कई महाद्वीपों में व्यापक अपील है। विदेशों में भारतीय समुदाय होली समारोह को भव्य पैमाने के साथ मनाने के लिए जाना जाता है। नंबर थ्री, होली के त्योहार का सबसे दिलचस्प हिस्सा। होली का यह त्योहार एक सेतु पिरामिड प्रकार की व्यवस्था है, जिसके तहत छाछ का एक बर्तन गली में बहुत ऊपर लटकाया जाता है। पुरुष इस पिरामिड पर घड़ा फोड़ने के लिए चढ़ते हैं, ठीक वैसे ही जैसे भगवान कृष्ण अपने बचपन में किया करते थे। भारत में होली घर के बने मीठे व्यंजनों के बिना पूरी नहीं होती, जिसमें विशेष रूप से गुंजिया, मालपुआ, पूरन पोलिस जैसे घर के बने मीठे व्यंजन शामिल होते हैं। नशीले भांग में मिलाकर बनी ठंडाई का लोग बेसब्री से इंतजार करते हैं। दोस्तों, रिश्तेदारों और साथियों के साथ रंगीन पानी के खेल के उन्मादी प्रदर्शन देखने को मिलते हैं। साथ ही लोग एक दूसरे को गुलाल या सूखे रंगों को लगाकर एक दूसरे को बधाई देते हैं।
नंबर फोर, भारत में होली के त्योहार। भारत में होली हर जगह समान उत्साह के साथ मनाई जाती है। उत्तर प्रदेश में मथुरा, वृंदावन और नंदगांव होली समारोह के गढ़ हैं। ब्रज होली बेहद प्रसिद्ध है और युवा राधा और कृष्ण से जुड़ी प्रेम कथाओं को निभाने के लिए हर जगह से लोग आते हैं। हरियाणा अपने दुल्हंडी होली के लिए प्रसिद्ध है। शांति निकेतन में बसंत उत्सव, पश्चिम बंगाल के कुछ हिस्सों में ढोल यात्रा और होली के ठीक एक दिन बाद आनंदपुर साहिब में होला मोहल्ला के रूप में होली का उत्सव मनाया जाता है। उत्तर पूर्व में होली का उत्सव विशेष रूप से मणिपुर में छह दिवसीय पर्व उत्सव प्रसिद्ध है। नंबर फाइव, होलिका दहन। होलिका दहन मुख्य होली त्योहार से एक दिन पहले मनाया जाता है। होलिका दहन हिंदू धर्म में गहरा धार्मिक महत्व रखता है। यह शुभ दिन फागुन मास की पूर्णिमा से पहले की रात को पड़ता है। यह एक पुरानी हिंदू परंपरा है जिसे होलिका मृत्यु और प्रहलाद सुरक्षा के साथ एक छोटे से गोलाकार समारोह में मनाया जाता है, जिसे होलिका दहन के नाम से जाना जाता है। होली दहन के दौरान शाम को लोग होलिका की आग में जौ भूनते हैं और उन्हें अपने घर ले आते हैं और सारे घर में फैला देते हैं। ऐसा माना जाता है कि होलिका दहन की आग में उपाली जलाने से आपके जीवन की सभी समस्याओं का अंत हो जाता है। इस प्रकार हिंदू होलिका दहन को बहुत महत्व के साथ मनाते हैं। नंबर सिक्स, होलिका दहन से जुड़े कुछ सवाल और जवाब। क्वेश्चन नंबर वन, 2023 में होलिका दहन कब है? आंसर, 2023 में होलिका दहन मंगलवार 7 मार्च 2023 को है। क्वेश्चन नंबर टू, होलिका दहन का शुभ मुहूर्त कब है? आंसर, होलिका दहन का शुभ मुहूर्त शाम छह बजकर चौबीस मिनट से रात आठ बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री, होलिका दहन की अवधि कितनी होगी? आंसर, होलिका दहन की अवधि दो घंटे सत्ताईस मिनट की रहेगी। होलिका दहन की पूजा के समय की गणना भारतीय मानक समय के अनुसार की जाती है। यदि आप US, United Kingdom, Canada, Australia में रहते हैं तो कृपया अपने स्थानीय शहर और देश के अनुसार समय समायोजित करें। तो दोस्तों, होली के इस पावन पर्व से जुड़ी यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें comment करके जरूर बताएं और ऐसे ही रोचक वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मैं आपसे अगले वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।